सब्सक्राइब कीजिए लर्न बेसिक्स को और बेल ऐकन को दबाईए कुछ नया सीखने के लिए तो फ्रेंट्स एकवा फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ विश्व तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि गूगल स्प्रेट्शीट में सेल्स को वर्टिकली और होरिजंटली मर्ज कैसे करते हैं गूगल स्प्रेट्शीट के उपर बेसिक से लेके एडवांस तरके वीडियो देखने के लिए निचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस का लिंक दिया है वहां से जाकर के आप वीडियो देख सकते हैं जैसा कि आप प्लायं यहां पर हमनी चोटा सा डेटा pap पीर केर है अब माल लिजे कि हमें सेथ को वर्टिकली मर्ज करना है तही इस सबसेपहले जहां तक कि सेल्ल को हमें मर्ज करना है वहां तक हमें इन दो 12 का ममें है तोहमिन इसको इसको सेल्लेक कर लिया उसके बाद और अगर अब horizontally select करेंगे तो यहां पर horizontally highlighted होगा फिलाल vertically पर click कर देते हैं तो merge vertically पर हमने click किया देखेंगे 45 जो था यह दो cells आपस में merge हो गई उसी तरहीक से चलते हैं इस बार horizontally करके देख लेते हैं तो हमने देखिए horizontally दो cells को select किया उसके बाद हम गया format में फॉर्मेट के बाद हम गया merge में और इस बार देखिए horizontally highlighted है हमने जैसे ही merge horizontally पर click किया तो यह देखिए दोनों cell आपस में merge हो गई